अब आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ अप बीटिफुल सा बीटिफुल सा विंग लाइनर कैसे ड्रॉप कर सकते हो तो येस आपको किसी इवन लाइनर की भी जरूरत नहीं होगी अगर आपके पास कोई अच्छा वाला आईलाइनर नहीं है तब भी आप ये लूक येस आप सही सुन रहे हो आईलाइनर के बगेर आप आईलाइनर लगा सकते हो और वो भी क्यू टिफ के मदद से तो इस वीडियो में आप लोगों के साथ वही शेयर करूँगी क्यू टिफ के साथ आप कैसे एक अच्छा सा एकदम शार्प, विंग्ड और प्रॉपर लाइनर ड्रॉप कर सकते हो इसको अपने फिंगर के मदद से जस्ट अपने एकदम आईलेश के जो लाइन है उसके बगल में ऐसे स्प्रेट करते जाना है you don't need to be very perfect आप देख सकतो मैं किस तरी के से लगा रही हूँ एकदम उधर पुतर हो गया है बट आपको ऐसे ही लगाना है उसमें कोई चिंता करने वाली बात है नहीं वो मैं बाद में बताऊंगी क्यो and just ignore my ugly nail paint उसको मैंने ठीक नहीं किया था so that is different issues उसको आप ignore करो and अभी आप वीडियो पे focus करो तो इसको ऐसे मैंने पूरी अच्छी से जहां तक आप wing चाते हो वहां तब आपको इसे फैलाना है तो इसको लगाने के बाद अभी मैंने q-tip पे ले लिया है micellar water and इसके साथ अभी मैं जो भी जो extra लग गया जो अगलीनेस है और जो untidy लग रहा है उसको मैं clean करूंगी just एकदम random आपको clean करना है बस ध्यान रखना है कि जीतना मोटा आप अपना eyeliner चाते हो वो वाला area जो है उसमें आचना आए बस इतना तो इसको मैं ऐसे अच्छे से clean कर रही हूँ and आपने देखा मैंने उपर का part जो है proper clean कर दिया है and अभी मैं नीचे का हिस्सा भी ऐसे clean करूंगी just like this and आप इसको बहुत sharp तरीके से करोगे एक stroke में clean करोगे तो ये अच्छा वाला wing बन जाएगा जैसे आप देख सकते हो boom कैसा magic हुआ एकदम अगली जो liner था बहुत ही खड़ाब दिख़ा था वो एकदम proper अभी बन गया है and this is how it will look आप किसी भी color के एकदम jet black color का जो original liner होता है आप भी कर सकते हो and ये पिगलेगा भी नहीं क्योंकि eye shadow से हमने किया है तो आपको waterproofing का भी परिशानी तो खतम and yeah this is how it looks so beautiful and so natural but so easy so yes this is all about my today's video I really hope video आपको पसंद आए होंगे अगर वीडियो ज़रा भी पसंद आए है तो इस वीडियो को thumbs up देना मेरे चनल को subscribe करना and I will meet you guys on my next video till then keep styling keep smiling be happy bye bye